तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या है कि जैसे मान लो देखो कि moon is just fall, it is strike the earth in the previous problem. Previous problem में अगर ये मून है, ठीक है, ये मून है रिवॉल्व कर रहा सर्कल में, अगर मैं इसको यहाँ पे स्टॉप कर दूंगा तो ये स्टॉप करने के बाद इधर फॉल करेगा और फॉल करेगा और ये आके इस तरह से टकराएगा अर्थ से। तो ये कहता है this is the story just before, just before touch. तो just before touch the earth, तो इसके पास कितना एक्सेलेरेशन होगा उसकी हमें कैलकुलेशन करनी है, एक्सेलेरेशन ऑफ मून, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो अगर तुम अच्छे से डायग्राम देखोगे तो इस डायग्राम को तुम देखने के लिए अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो जब ये अर्थ को टच करेगा उस वक्त एक्सेलेरेशन ऑफ मून अगर देखोगे तो किसी भी चीज़ का acceleration force on moon divided by mass of moon, ठीक है। <coughs> तो सबसे पहले इन दोनों के बीच फोर्स देख लो कितना है। तो फोर्स देखने के लिए चलो ये मान लो अर्थ है, ठीक है, दिस इज द अर्थ, और अगर ये अर्थ है जिसकी रेडियस कुछ आर है और मून इसको आके टच किया तो मून यहाँ मैं बना देता हूँ, ये मून है, तो ये मून आके इसको टच किया जिसकी रेडियस मान लो स्मॉल आर है। तो जब इनके बीच जो फोर्स लगता है भाई वो तो एक सेंट्रल फोर्स होता है, तो अगर वो सेंट्रल फोर्स है इनके बीच तो ये जो फोर्स है इस फोर्स की जो वैल्यू आ जाएगी, इस फोर्स की जो वैल्यू आ जाएगी force between the moon and earth is equal to G mass of earth mass of moon और डिवाइडेड बाई इनके बीच का डिस्टेंस, मतलब capital R plus small R का होल का स्क्वायर। अब देखो कि यहाँ दिया हुआ है रेडियस ऑफ प्रीवियस प्रॉब्लम भी देखो, रेडियस ऑफ मून जो है वो रेडियस ऑफ अर्थ का वन बाई फोर है, मतलब मून छोटा है भाई, तो मून छोटा है तो इसको तुम देखोगे capital R plus small R की वैल्यू आ जाएगी R plus capital R by four, मतलब ये आ जाएगा five R upon four. This is what, this is basically इसकी वैल्यू आ गई यार। तो अगर इसकी वैल्यू आ गई तो तुम देखोगे इस, इस सिचुएशन में तुम देखोगे तो बेसिकली अब यहाँ पे जो आएगा एक्सेलेरेशन ऑफ मून जो दिखेगा वो फोर्स ऑन मून, तो force on moon G mass of earth mass of moon divided by, uh, ये, capital R plus small R five R upon four का स्क्वायर, ठीक है, और divide acceleration is equal to force और मास ऑफ मून, तो मास ऑफ मून कैंसिल हो गया। तो फाइनली अगर तुम देखोगे तो acceleration of moon just touch करने से पहले इज इक्वल टू आ जाएगा sixteen upon twenty five G mass of earth और रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर का होल स्क्वायर। तुम, तुम ये वाली वैल्यू क्या है भाई, व्हाट इज दिस, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव और ये जो वैल्यू आ जाएगी जी एम, ये तो कुछ नहीं है, ये तो भाई ये जो वाली जो वैल्यू है this value, this value is acceleration due to gravity G का स्क्वायर ठीक है। तो जी का स्क्वायर करोगे तो जी का स्क्वायर कितना आता है भाई, तो जी का स्क्वायर तुम देखोगे स्क्वायर नहीं आएगा, ये यहाँ से थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, तो ये यहाँ से स्क्वायर नहीं है, तो, अ, हम्म, जब यहाँ ट्वेंटी फाइव को कर दोगे तो ये, ये बचेगा, तो फाइनली जो बचेगा वो आ जाएगा यहाँ से तुम देखोगे जो बचेगा उसकी वैल्यू आ जाएगी, अ, यहाँ से, अ, ये वाली यार एक मिनट, तो <coughs> हम्म, तो ये जो जी है वो आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव और जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट, तो ये पूरा वैल्यू जी बनेगा। तो जो फाइनली मैं सॉल्व करूँगा तो एक्सेलेरेशन ऑफ मून जो है इसको सॉल्व करो sixteen upon twenty five nine six point four, तो six point four metre per second square. This is nothing but this is the acceleration of the moon before touching the earth. तो अर्थ को टच करने से पहले मतलब इसका सी ऑप्शन सही है।